Seema Patel दीदी सरदार वल्लभ भाई पटेल कॉलेज भभुआ कायमपुर कैम्पुर कैमूर बिहार में constitution unit of Veer Kunwar Singh university Ara में है। दीदी ने फर्स्ट यूएचवी वर्कशॉप ऑफलाइन किया था दिसंबर 2016 में और उसके बाद 2020 से दीदी वॉलंटियरिंग कर रही हैं। दीदी आरसी हैं, regional coordinator of north zone और university coordinator of VKS university Ara. तो दीदी वॉलंटियर भी कर रही हैं हेल्प डेस्क में। आप ही दीदी को आमंत्रित करूँगी। नमस्ते सीमा पटेल दीदी।
धन्यवाद दीदी मेरा परिचय देने के लिए। और सुबह के सत्र में सभी को एक्सप्लोरर्स को सुप्रभात। मैं डॉक्टर सीमा पटेल, मैं सरदार वल्लभ भाई पटेल महाविद्यालय जो कि भभुआ, ये कैमूर डिस्ट्रिक्ट बिहार का कैमूर डिस्ट्रिक्ट का हेडक्वार्टर है। तो मैं यहाँ पर 26 साल से कार्यरत हूँ और मैं इतिहास पढ़ाती हूँ। ये एक यूजीसी गवर्नमेंट कॉलेज है और मैं यहाँ इतिहास की विभागाध्यक्ष भी हूँ और बिहार सरकार द्वारा संचालित कल्याण विभाग द्वारा ये पोषित भी है। एक प्राक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र जो कि बच्चों को जो आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़े हुए बच्चे हैं तो उनको प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए निःशुल्क तैयारी करवाया जाता है, उसकी मैं निदेशिका भी हूँ। मैं यहाँ से भभुआ हेडक्वार्टर से चार किलोमीटर दूर एक गांव है दतियाओं, जहाँ की मैं वहीं से रोज आना जाना होता है और वहाँ पे हमारे अपने खेत भी हैं, तो खेती का कार्य भी चलता है। मेरे परिवार में मेरे पति हैं जो कि अभी यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस में तैंतीस साल नौकरी करने के बाद उन्होंने वीआरएस ले लिया है और अब पूर्णतः खेती और यहाँ के कार्य को संभालने के लिए वो वापस गांव आ गए हैं। मेरी दो बेटियां हैं और एक बेटा। बड़ी वाली बेटी हमारे साथ ही गांव में रहती है। एक बेटी कनाडा में है और एक बेटा छोटा वो बेंगलोर में अभी क्लास इलेवन कर रहा है। जैसा कि दीदी ने बताया, मेरी यूएचवी के साथ जो यात्रा रही है तो वो दिसंबर 2016 में तीन दिन की ऑफलाइन यात्रा से शुरू हुई और इस क्रम में आ, फिर एक आठ दिवसीय ऑफलाइन यात्रा 2017 में रही। आ, और 2020 से 22 के बीच में ऑनलाइन करने के मौके मिले तो हिंदी अंग्रेजी आ, में करते कराते रिफ्रेशर पार्ट टू तक मैंने आ, आ, किया है। आ, फिर अभी जो है offline Ajay Kumar Garg engineering college में दिसंबर में जो हुआ था तो उसमें भी, उस शिविर में भी मैं आ, मुझे मौका मिला भाग लेने का। मॉर्निंग सेशंस में मैं जुड़ी हुई हूँ और ये मुझे लगता है कि काफी हद तक मुझे इस कंटेंट से, क्योंकि दिन में तो वक्त अब उतना नहीं मिलता है, लेकिन हाँ सुबह सुबह जो है आ, इस आ, पूरी आ, जो भी चर्चाएँ होती हैं तो मैं समय निकाल कर करके थोड़ा बहुत आ, सुनना हो जाता है और इससे मुझे लगता है कि काफी मुझे आ, फायदा भी हुआ है। अब अगर कंटेंट पर आए और अभ्यास पर आए तो अभ्यास एक को अगर देखें तो स्वयं के द्वारा कल्पनाशीलता में चल रहे भाव और विचार को मैं काफी हद तक देख पा रही हूँ। पहले सिर्फ विचार ही आते थे, लेकिन अब उनके भावों को भी मैं पहचानने लगी हूँ उनसे, और जब विचार आते हैं तो उन पे मनन कर कर करके वो एक कॉन्शियस मतलब ऑब्जर्वेशन रहता है कि ये विचार है और उसके प्रति उसके साथ कैसा भाव आ रहा है उसको मैं देख पा रहा हूँ पा रही हूँ। भावों में स्थिरता का भी आ, एक मैं देख रही हूँ कि काफी हद तक आ, वो भी आया है, जिससे कि एक संगीतमय स्थिति भी आई है। आ, मैं अपने भावों के लिए या विचारों के लिए मैं स्वतः जिम्मेदार हूँ, ये स्टेप फोर के तहत मैं देख पा रही हूँ। मुझे ये समझ में आने लगा है कि अगर मैं प्रतिरोध करती हूँ या रिएक्शन करती हूँ तो वो आमतौर पे मेरी कार्यशीलता या मेरी दक्षता उस स्थिति को समझने में या संभालने में उसकी कमी के कारण ही है। अगला जो है वो खुद ही परेशान है और आ, वो परेशानी जो है कभी कभी लगता है कि वो जानबूझ करके अगला मुझे परेशान करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। और प्रयास काफी है। कभी कभार अभी भी हाँ, खास तौर से जब कॉलेज में बच्चे वो आते हैं और अंडर प्रेशर हम लोग बहुत काम कर रहे होते हैं, तो कभी कभार वो झुंझलाहट के रूप में फिर भी आ, आ जाता है, लेकिन पहले से जो है वो बहुत कम हो गया है, ये मैं देख पा रही हूँ। पहले तुरंत प्रतिवाद होता था, फिर वो अंदर ही अंदर जो है और वो विरोध की भावना जो है फिर उसके बाद पूरी घटना खत्म हो जाती थी, उसके बाद वो विरोध की भावना चलती थी। तो उन सब चीजों से काफी हद तक मुझे लगता है कि संयम हो गया है। फिर स्टेप फाइव में जो है निर्णय लेने का आधार जो है वो आ, समझ में आया है कि वो आ, सही समझ पर होनी चाहिए, मान्यता पर नहीं। लेकिन हाँ, कभी कभार मान्यता पर भी आ, ये हो जाता है। स्टेप सिक्स जो है आ, इसके तहत संबंध व्यवस्था और सहअस्तित्व ही सहज स्वीकार्य है, ये निश्चित रूप से ये समझ में आता है आ, कि आ, जो है पहले कुमार भैया से मॉर्निंग मीटिंग में एक बार जैसे हमने कहा था कि संघर्षी जीवन है, इसको मैंने स्वीकार कर लिया था, लेकिन अब समझ में आता है कि संघर्ष ही जीवन इस मान्यता को स्वीकार करने के लिए फिर भी कहीं ना कहीं उस विरोध की भावना, वो जो विरोध की भावना थी वो जागृत थी। ये प्रमुख रूप से गाँव में जो उत्पन्न परिस्थितियाँ होती थी उनके विरुद्ध पहले तो बहुत ज्यादा ही रिएक्शन था, लेकिन फिर उसको मैंने स्वीकार लिया। लेकिन अब समझ में आता है कि कहीं ना कहीं उस विरोध को भी हमने स्वीकारा है और वो सही नहीं था। तो अब जो है प्रयास है कि सह अस्तित्व गाँव में जितने विरोधी हैं उनकी समझ के प्रति अगर उनकी समझ या उनके परिवार के लोगों के प्रति समझ अगर सही हो तो वो एक सहअस्तित्व की भावना में वो ज्यादा सुखमय वो होगा। आ, संबंधों को के मामले में आ, मुझे लगता है कि काफी स्थिरता भी आई है। और जैसा कि मैंने अपने सेवेंथ बैच के मॉर्निंग सेशन में शेयरिंग की थी कि पहले मेरा बहुत ही आक्रामक और प्रतिरोधी जैसा स्वभाव था। चूँकि कॉलेज में भी ये था कि मुझे लगता था कि सभी मुझे खास तौर से प्राचार्य और मैनेजमेंट की मुझे टेंशन या तनाव ही देने पे तुले थे। तो फिर मैंने अपने लिए एक नीति बना ली कि टेंशन लेने का नहीं है, टेंशन देने का है। लेकिन जब मैं सह अस्तित्व के संबंधों को देखने लगी तो मुझे ये समझ में आया कि टेंशन ना लेने का है और ना देने का। समस्या जो भी है उसको मिलकर समस्या को समाधानित करने का प्रयास होना चाहिए। अ, क्योंकि तभी जो है अ, दोनों जो है, जो भी व्यवस्था में, उस किसी भी व्यवस्था में है, चाहे हम महाविद्यालय संस्था में हो या समाज में हो, जब तक समस्या के समाधान पूर्णतः नहीं मिलते हैं तब तक जो है कहीं ना कहीं उस व्यवस्था की जो भी प्रॉब्लम्स हैं या जो भी समस्याएँ हैं उससे हम भी प्रभावित होंगे। तो एक समाधान की तरफ सहअस्तित्व के भाव से चलना होगा। फिर आ, आ, मैं अब अगर अभ्यास दो पे आऊँ तो इसमें जो है चैतन्य और शरीर जो है इनको दो अलग वास्तविकताओं के रूप में मैं अच्छी तरह से समझ पा रही हूँ। स्टेप दो, अभ्यास दो के स्टेप दो में दोनों के बीच की सूचनाओं का आदान प्रदान भी समझ में आता है, जैसे कि भूख, दर्द, कि ये शरीर जो है वो महसूस करता है, आ, हमारी बुद्धि तक वो नर्व्स के माध्यम से जाता है और नर्व्स के माध्यम से ही आ, हमें फिर आ, मतलब फिर हमें आ, हमारी चैत, चैतन्य को जो है वो निर्णय लेना होता है। जैसे भूख है, दर्द है, इन चीजों के प्रति एक एहसास जो है वो समझ में आता है। आ, चैतन्य द्वारा शारीरिक संवेदनाओं को निर्णय पूर्वक नियंत्रित करना वो काफी हद तक मेरा स्वभाव बन गया है। हालाँकि जैसे कि स्टेप दो में आ, था कि दोनों के बीच की सूचनाओं का आदान प्रदान, तो जैसे भूख है या दर्द भी है, काफी हद तक मैं उसको समय समय पे इग्नोर भी कर देती हूँ। मतलब अगर मैं काम की तल्लीनता में व्यस्त हूँ या मानसिक रूप से आ, समय न हो तो मैं उसको आ, इग्नोर भी कर देती हूँ और वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो मेरा स्वभाव भी बन गया है, जो कि अब मैं देखती हूँ कि ये जो स्वभाव है वो मेरे बच्चों को बड़ी दिक्कत होने लगी है कि मम्मी आप जो है कोई चोट लगता है या कुछ भी होता है तो शुरू से आपने यही कहना है कि हाँ हाँ ठीक है, उसको हम अभी ठीक कर देते हैं। उनको लगता है कि मुझमें जो है भावना जो है, जो वो जो भाव खोज रहे हैं एक माँ से, शायद वो उनको नहीं मिल रहा है। तो अ, अभ्यास दो के स्टेप फोर में संवेदनाओं को पढ़ पाती हूँ। तो जैसा कि मैंने कहा काफी हद तक इग्नोर भी करती हूँ। कार्य में मगन रहते हुए आ, मैं जैसे कि मैंने अभी बताया कि शारीरिक संवेदनाओं को मैं नजरअंदाज कर देती हूँ। जैसे अभी की एक आ, मैं उदाहरण देती हूँ। अभी मैं जब गाजियाबाद एक ही जी में आ, आई थी ऑफलाइन कार्यशाला के लिए, तो एक रात ऐसा हुआ कि आ, हमारे कुछ दोस्तों ने हमें आमंत्रित किया रात्रि के भोजन के लिए, और वो गुड़गांव में था, तो जाने आने में जाहिर सी बात है, और कुछ समय वहाँ चूँकि कार्यशाला के समय के बाद ही जाना था, तो नींद जो है उस रात को करीब करीब मुझे लगता है सोते सोते तीन बज गए, और सुबह तुरंत फिर साढ़े पांच बजे उठ कर करके, ताकि हम ससमय अपने अगले सेशन को, अगले दिन के अगले सेशन को हम अटेंड कर लें। तो लगभग ढाई घंटे की नींद थी। लेकिन अगले दिन जो है मोती भैया का जो ऑफलाइन सेशन था, वो उसमें पूरी तल्लीनता से, और ऐसा लगा भी नहीं कि हाँ रात को हम सोए नहीं हैं। हालाँकि ये हम आ, अच्छी तरह से समझते हैं कि इस शरीर को जो है वो नींद जो है आमतौर पे मैं ये नहीं करती हूँ, लेकिन आ, आ, जो नींद है वो उतनी ही आवश्यक है ताकि वो जितना दिन भर का प्रोसेसिंग है, मैं उसको वैसे देखती हूँ कि प्रोसेसिंग है वो शरीर को, इस ब्रेन को, बुद्धि को चाहिए वो समय। आ, फिर बाह्य परिस्थितियों का हम मेरे शरीर पर प्रभाव उसको भी देख पा रही हूँ। पहले जो है आ, ये चीज मैं देख पा रही हूँ कि बहुत इंटरनल रिएक्शन होता था मेरा, जो भी तनाव होता था, तनावपूर्ण की स्थिति में उस इंटरनल रिएक्शन मैं उसको इंटरनलाइज कर लेती थी। पहले एक मेरा स्वभाव रहा था, अगर मैं मुझे गुस्सा आता था तो उसको बाहर व्यक्त ना कर करके अपने शरीर पर ही व्यक्त करती थी। और जैसे कि खाना नहीं खाना, या फिर पहले की शेयरिंग में मैंने शेयर किया है कि अकेलेपन के भाव से नहीं निपट पाने की वजह से इस शरीर के प्रति इतनी लापरवाही बरतना की एक सोच थी कि ये चूँकि नश्वर है तो नष्ट ही हो जाए एक दिन, लेकिन उन सब चीजों से अब मैं बाहर निकल पाई हूँ। और ये जो पहली जो शारीरिक तनाव था वो मेरे जोड़ों के दर्दों में परिवर्तित अक्सर होता था। और ये भी देखा कि जो आंतरिक तनाव है वो बाहर भी व्यक्त हो जाता था। तो जो भाव ये मुझे इस बार के ऑफलाइन वर्कशॉप में बहुत अच्छा लगा। मोती भैया ने कहा कि जो भाव, जिस भाव से हम लोग अंदर भरे हुए रहते हैं, वही भाव जो है बाहर भी छलकता है। और वही भाव जो है हम अपने आसपास जिन लोगों को बहुत चाहते हैं अक्सर वो, या जिनके साथ भी हमारे संबंध के आ, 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 संबंध होते हैं, आ, उन पर जो है वही भाव आ, हम वितरित भी करते हैं। तो ये अब मैं सुनिश्चित करती हूँ कि काफी हद तक स्थिरता का भाव रहे। आ, मेरा होना, मेरे शरीर का होना और शून्य के साथ सह अस्तित्व, इसको भी कुछ हद तक देख पाती हूँ, लेकिन आ, मैं तो समझती थी कि देख पा रही हूँ, लेकिन कभी कभार फिर आ, जैसे कि मैं पीछे फिर चली जाती हूँ। जैसे अभी माँ और पिताजी की पुण्यतिथि पर जो है मैंने गौर किया कि वो मन में जो खालीपन जो है और उससे उत्पन्न जो भाव है वो जो है वो सही नहीं थे। अगर मैं शून्य शून्य में सहअस्तित्व को, शरीर के सहअस्तित्व को देख पा रही हूँ तो ये नहीं होना चाहिए। लेकिन जैसे कि अभी आज शर्मिला दी ने कहा कि ये सब पेंडुलम की तरह कभी हम लोग इधर कभी उधर करते रहते हैं, तो शायद थोड़ा सा और मुझे अपने ऊपर काम करना होगा। आ, एक दो चीजें और मैं आ, बताना चाहूंगी। आ, वो ये कि आ, एक अभी मनोहर भैया ने कहा कि वो प्रशंसा आ, के पात्र बनना चाहते थे। मैंने अपने में महसूस किया कि कहीं ना कहीं मुझ में जो है आ, एक श्रेष्ठता का भाव जो है वो एक विशेष होने का भाव रहा है। आ, और आ, चाहे ना चाहे काफी मानवीय मूल्यों से परिचित होने पे काफी हद तक काम किया, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता था या लगता है, अब तो काफी कम हो गया, कि वाणी में जो है कहीं ना कहीं वो टिप्पणी के तौर पर या कहीं जो है वो बातें मैं आ, ले आती हूँ। जैसे मेरो आ, मुझे जो है एक बहुत ही अच्छा सुअवसर मिला है जीवन में अच्छी शिक्षा पाने का, अच्छे आ, घरों में आ, मतलब या तो पैदा होने का या शादी के बाद आना, तो ससुराल भी बहुत अच्छा रहा है और आ, सुखी संपन्न भी रहे हैं लोग। तो आ, वो जो एक आ, है कि हाँ मुझे बहुत अच्छा कुछ मिला लाइफ में, वो व्यक्त संभव हो जाता है, लेकिन कभी कभार लगता है कि शायद ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आ, इस पे मैं थोड़ा काम कर रही हूँ। और आ, एक चीज और इस चार महीने के दरमियान में ख्याल आया कि एक बार अ, 2022 में जब मैं एज ऑब्जर्वर कोलकाता में हेरिटेज इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में थी, तो वहाँ वंजना दी ने एज रिसोर्स पर्सन पूछा कि हम लोग क्यों काम करते हैं। तो जाहिर से है कई एक लोगों के जवाब जो है वो था कि पैसा कमाने के लिए, एक रोज, रोजगार का जरिया होने के लिए। मेरा तत्क्षण जो है, मेरा जो जवाब था वो है एक अपनी पहचान बनाने के लिए। और तब से मैं सोचने लगी कि मुझे ये पहचान बनाना जो है ये क्यों इतना आवश्यक है कि चाहे पैसा मिले ना मिले, लेकिन मेरी एक अपनी पहचान होनी चाहिए। और इस अपनी पहचान होने में कहीं ना कहीं मुझे लग, आ, मैंने अपने आप से ये सवाल भी किया कि ये कहीं ईगो जो है अपनी ईगो की तुष्टि के लिए तो नहीं है। आ, अभी मुझे आ, अपने सवालों के जवाब तो नहीं मिले हैं। आ, और लेकिन ये जब अंतर्मनन में मैं जब देखने लगी तो एक मुझे लगा कि मेरी मान्यता रही है बचपन में पिता द्वारा जो है घरेलू हिंसा की मैं दृष्टिगोचर रही हूँ और आ, इसको जो है उस समय तो बच्चे होने के नाते मैं हम लोग कुछ नहीं कर पाए थे, लेकिन मेरे अब जीने में एक तरह से ये हो गया है कि कोई भी आ, कमजोर हो आ, या उस उसके प्रति उसकी आवाज बनकर करके आ, उठ खड़ा होना या महिला सम्मान के प्रति आ, बहुत ही सशक्त रूप से कार्य करना, आ, ये मेरा एक व्यवहार बन गया है, जिस कारण से शायद आ, मतलब शिक्षक संघ की अध्यक्षा भी हूँ आज की तारीख में, और मेरे जो है कुलीग्स वो कि आप सीनेट का इलेक्शन भी लड़िए, तो ये सब चीजें रही हैं। तो मेरे अपने व्यवहार में या मेरी अपनी मान्यताएं ये कैसे बनी, ये मैं इस पे मैं इन चार महीनों में मैं देख पा रही हूँ।
एक चीज और मैं महसूस करती हूँ कि पता नहीं क्यों मान्यता ही है, लेकिन मुझे लगता है कि ये शरीर यात्रा बहुत सीमित वक्त के लिए है और जीवन में बहुत एक ही काम करने हैं। तो और प्रत्येक कार्य मैं हंड्रेड परसेंट अपना दे करके करना चाहती हूँ। तो लगता है कि ज्यादा से ज्यादा जितना समय मैं कर पाऊँ, दे पाऊँ, और चूँकि समय कम है तो आ, समय को व्यर्थ भी ना बिताऊं। तो इन्हीं सब चीजों के साथ आ, मैं आ, अपनी कमिटमेंट बता दूँ, क्योंकि समय कम है और दोनों लोगों की शेयरिंग वो देनी, भैया लोग को देनी हो। आ, मैं एज क्षेत्रीय समन्वयक के रूप में एक मेरा प्रयास है कि बिहार में कम से कम, हालाँकि यहाँ पे एआईसीटी विश्वविद्यालय कम है, लेकिन प्रयास है कि यूजीसी के विद्यालय विश्वविद्यालयों में भी <clears throat> ये जो चीज है, चूँकि मुझे तो लगता है कि बहुत फायदा है, तो आ, ये प्रयास मेरा एक है कि हो जाए। मैं अपने विश्वविद्यालय की यूनिवर्सिटी कोऑर्डिनेटर भी हूँ, तो एक प्रयास मेरा ये भी रहेगा कि सभी आ, सभी विश्वविद्यालयों में, महाविद्यालयों में ये आ, आ, सभी लोग अगर कम से कम वर्कशॉप तो कर ही लें। आ, फिर मैं आ, अपने महाविद्यालय में वैल्यू एडेड कोर्स पढ़ाने के लिए मैंने अपने आप को वॉलंटियर किया है। पीजी थर्ड सेमेस्टर में तो human values and professional ethics के रूप में ये पढ़ाना है ही। बीए सेमेस्टर वन में अभी नया नया बिहार में लागू हुआ है, लेकिन टुकड़ों टुकड़ों में लागू हुआ है। फिर भी वॉलेंट्री रूप से इसको मैं अपने तहत यूएचवी का कंटेंट है, अपने डिपार्टमेंट को हेड होने के नाते ये मैं करवाना करवाने का मैंने सोच रखा है और इसको रूटीन में भी डाला है। जहाँ मुझे काम करना है वो मुझे लगता है कि थोड़ा थोड़ा मुझे निश्चित रूप से रिसोर्स पर्सन के रूप में और थोड़ा सा इस कंटेंट को एक्सप्लोर भी करना होगा और इसको डिलीवरी करने का जो आत्मविश्वास है वो मुझे निश्चित रूप से इसको थोड़ा और अपने में लाना होगा।
इसके साथ गाँव में भी जो है, अब तो मेरे पति भी यहाँ आ गए हैं, तो हम लोगों ने सोच रखा है कि गाँव के जो सही समझ अगर लानी है, क्योंकि उन उनकी कमी नहीं है।
सीमा दीदी हाँ हाँ थोड़ा इसको कंक्लूड कर लीजिए।
हाँ दीदी, हाँ बस मैं बस दो मिनट लूँगी। और कृतज्ञता के भाव से जो है मैं शर्मिला दी, कुमार भैया, उपासना दी आ, और बाकी कई एक लोग हैं आ, जिन लोगों ने आ, हमें समय समय पर मार्गदर्शन किया है और हमें जो है आ, इस यात्रा में जो है सहयोग किया है। सभी के साथ जो है कृतज्ञ भाव से आभार, धन्यवाद। मैं यहीं रुकती।
सीमा दीदी ने भी बहुत ही विस्तार से और ईमानदारी से पूरी बात रखी स्पष्टता के साथ। और दीदी पहले भी अभ्यास सत्र अटेंड करती रही हैं और दीदी ने बताया ही जिस तरह से वो भागीदारी करती रही हैं और जिस तरह के भागीदारी के अवसर अभी बने हुए हैं। और मुझे लगता है दीदी ने जो अपना मूल्यांकन रखा स्पष्ट रूप से, उसमें वो बिंदु निकल कर आए जहाँ पे कहीं गति बाधित हो रही है। तो मैं तो कहूँगा कि दीदी ने जो बात अभी स्वयं से रखी उसको खुद ध्यान में रखकर अगर उस पर ठीक से काम करें तो आगे अच्छी गति बनेगी। भागीदारी को जो अपने क्षेत्र में कर रही हैं, उसके अलावा यदि और जहाँ एक टीम के रूप में काम करना होता है उस रूप में अगर करना शुरू करेंगे तो और बहुत सारे मुद्दों पे ध्यान जाएगा। तो कुछ रुकावटें लग रही हैं, वो रुकावटों पे दीदी और काम कर सकती हैं। तो और एक स्फूर्ति के साथ जीना और भागीदारी करना होने लगेगा। अच्छी बात है कि अभी जो गाजियाबाद में वर्कशॉप हुआ उसमें भी दीदी आई थी और टीम डेवलपमेंट की मीटिंग्स में भी दीदी नियमित रूप से आती हैं। कुछ चीज़ें हैं जो दीदी के खुद ही ध्यान में आ गई, उस पर अगर काम करेंगी तो आगे और अच्छी गति बनेगी और बैच नाइन में भी कनेक्टेड रहे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। जी, मेरी तरफ से आप दोनों साथियों को शुभकामना, बधाई।